हेलो बच्चों, तो लास्ट लेक्चर में हम लोग देख रहे थे क्या, बेंजीन की रिएक्शन किसके साथ, हैलोजन और कैटलिस्ट AlCl3 के साथ। ठीक है, तो इस रिएक्शन से क्या बनता है, क्लोरोबेंजीन बनता है। ठीक है, और क्या बनता है, और HCl बनता है। ठीक है, तो H plus चला जाएगा और HCl आ जाएगा। ठीक है, तो ये जो रिएक्शन है इसकी क्रियाविधि भी हमने देखी थी। तो क्रियाविधि के हिसाब से क्लोरीन के पास है लोन पेयर और इसकी रिएक्शन अपन कराते हैं AlCl3 के साथ। ठीक है, तो यहां पर आ जाएगा, क्या आ जाएगा, Cl plus और क्या आ जाएगा, AlCl4 minus. ठीक है, ये आ जाएगा। जो Cl plus है ये बेंजीन से रिएक्शन कर सकता है और टू स्टेप मैकेनिज्म से ये रिएक्शन हो जाती है। ठीक है, पहले ये कार्बोकेटायन बनता है और फिर यहां से H plus चला जाता है और ये क्लोरोबेंजीन बन जाता है। ठीक है, तो इस तरीके का जो कॉम्बिनेशन है उससे क्लोरीन या ब्रोमीन हम आसानी से लगा सकते हैं बेंजीन पर, और बहुत सारे बच्चों कॉम्बिनेशंस इसमें बन सकते हैं, जैसे Cl2 AlCl3, ठीक है, जैसे Cl2 FeCl3, ठीक है, जैसे Cl2 okay FeBr3, ये सब क्या है, ये लुईस, ठीक है, लुईस अम्ल है। ये क्या है, लुईस एसिड्स है, और ये एक तरीके से उत्प्रेरक का काम करते हैं। ये क्या करते हैं, उत्प्रेरक का काम करते हैं। जैसे कि यहां पर हम ये भी ले सकते हैं Cl2 sorry Br2 plus AlCl3, या फिर Br2 plus AlBr3, या फिर Br2 plus FeBr3, ये सब ले सकते हैं। ठीक है, या फिर Cl2 plus ZnCl2, ठीक है, ये भी ले सकते हैं। तो ये सब है उत्प्रेरक। जैसे SbCl5 भी ले सकते हैं क्योंकि Sb में भी होगा, ठीक है, रिक्त डी कक्षक, और इस तरीके से हम कॉम्बिनेशन बना सकते हैं। अब इसमें बच्चों ये है कि जैसे इसकी रिएक्शन कराई, Cl plus बन गया, मजा आ गया, और ये बेंजीन से जाके रिएक्शन या अभिक्रिया कर लेगा, बात बन जाएगी। अगर हम यहां पे आयोडीनेशन कराना चाहते हैं, आयोडीन प्लस AlCl3, ठीक है, तो हम करा तो सकते हैं, मगर ये अभिक्रिया उत्क्रमणीय होती है। ये क्या होती है बच्चों? उत्क्रमणीय अभिक्रिया होती है। तो आयोडीनीकरण अगर हम कराना चाहते हैं बेंजीन का, तो ये उत्क्रमणीय होता है। उसका कारण यह है कि जो आई प्लस है, जैसे मान लो ये रिएक्शन हमने कराई, तो हम तो ये मान के चल रहे हैं कि यहां पे आई प्लस जुड़ेगा, HI बाहर जाएगा। ये जो रिएक्शन है इसमें आई प्लस का जो अटैक है कार्बन के साथ जो ये बॉन्ड बनाता है, ठीक है, ये वीक बॉन्ड बनाता है, स्लो प्रोसेस, ये वीक बॉन्ड बनाता है। ठीक है, CI bond क्या होता है? वीक होता है। ठीक है, तो ये रिएक्शन बैकवर्ड जा सकती है। ये रिएक्शन क्या हो सकती है? बैकवर्ड जा सकती है। तो अपने क्या रिवर्सिबल रिएक्शन होती है, ठीक है, क्योंकि CI bond weak होता है, उल्टा भी हो सकता है कि H plus इसको I plus को हटा के वापस से यही बना दे। तो इस रिएक्शन को हम क्या कहते हैं? उत्क्रमणीय। क्या कहते हैं? उत्क्रमणीय। ठीक है, इस रिएक्शन को हम क्या कहते हैं? उत्क्रमणीय अभिक्रिया कहते हैं। और इस उत्क्रमणीय अभिक्रिया के बाद अगर अपन थोड़ा ध्यान से देखें तो हमें अगर जबरदस्ती करानी है, ठीक है, कि I2 से HI बनाना है, तो HI जो है उसको हम परिवर्तित करें दोबारा किसमें? I2 में। HI को दोबारा I2 में परिवर्तित करें, और इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा? इसका ऑक्सीकरण कराना पड़ेगा। ठीक है, ऑक्सीडेशन या ऑक्सीकरण कराना पड़ेगा। और ऑक्सीकरण बच्चों कैसे? HI जो है उसको I2 में कन्वर्ट कर दिया, मतलब हमने उत्पाद को तो बाहर कर दिया और अभिकर्मक को बढ़ा दिया। ठीक है, उत्पाद को तो कर दिया बाहर और अभिकर्मक को बढ़ा दिया। ये बहुत अच्छी बात है, ये बहुत अच्छी बात है कि आपने उत्पाद को बाहर किया, अभिकर्मक को बढ़ाया, तो ली चैटलियर या ली चैटलियर प्रिंसिपल के अनुसार यह अभिक्रिया आगे की तरफ जा सकती है। और इसका काम करते हैं ऑक्सीकारक। ऑक्सीकारक ये काम करते हैं। और ऑक्सीकारक कौन कौन है? HNO3, HiO4, HiO3, ये सब ऑक्सीकारक हैं। और ये ऑक्सीकारक क्या करते हैं? ये ऑक्सीकारक HI को I2 में, ठीक है, HI को I2 में ऑक्सीकृत कर देते हैं। और इससे क्या फायदा होता है? I2 बढ़ता है, HI कम होता है और अभिक्रिया अग्र दिशा की ओर चली जाती है। ठीक है, तो ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ध्यान रखना है। और ये आयोडीनीकरण में ही ऐसा होता है, लेकिन क्लोरिनेशन में या क्लोरीनीकरण में या ब्रोमीनीकरण में ये अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया होती है।
अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया होती है और इसमें समस्थानिक प्रभाव नहीं लगता है। मतलब C six H six की दर, सी सिक्स डी सिक्स की दर और सी सिक्स टी सिक्स की दर समान होती है, बराबर होती है। ठीक है, तीनों की दरें बराबर होती है। लेकिन आयोडीनीकरण क्योंकि क्या है, उत्क्रमणीय है, उत्क्रमणीय होने की वजह से यहां पर जो दर है, ठीक है, जो दर है उसमें समस्थानिक प्रभाव लगता है। सी सिक्स एच सिक्स की दर अधिक होती है, फिर सी सिक्स डी सिक्स की दर और फिर सी सिक्स टी सिक्स की दर। ठीक है, तो इस प्रकार से दर की तुलना हम कर सकते हैं। ठीक है, इस तरीके से दर की तुलना हम कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, इसको कॉपी करो। ओके बच्चों, इसके बाद हम देखते हैं फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन। ठीक है, फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन। तो बच्चों फ्रीडल क्राफ्ट पहले अपन देखते हैं अल्काइलीकरण, फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलीकरण या फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलेशन। ठीक है, फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलीकरण या फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलेशन। तो फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलेशन में हम काम में लेते हैं बेंजीन और काम में लेते हैं अल्काइल हैलाइड। ठीक है, और इसके साथ कोई लुईस अम्ल लेते हैं जो उत्प्रेरक की तरह काम में लिया जाता है। किसकी तरह बच्चों? उत्प्रेरक की तरह। ठीक है, और यहां पर बन जाता है अल्काइल बेंजीन। ठीक है, इस तरीके से उत्पाद या प्रोडक्ट बन जाता है। ठीक है, तो इसकी जो अभिक्रिया है इसकी अपन बात करें क्रियाविधि की, तो क्रियाविधि में हमने क्या लिया, आरसीएल लिया और हमने क्या किया, AlCl3 के साथ इसकी अभिक्रिया को कराया, तो इलेक्ट्रॉन यहां आ जाएंगे। ठीक है, और इन दोनों के मध्य क्या होगा, सिग्मा बंध बन जाएगा और इस प्रकार का हमें क्या मिलेगा, संकुल मिलेगा। आर, ये बॉन्ड टूट रहा होगा, ये बॉन्ड बन रहा होगा और इस तरीके का हमें मिलेगा संकुल। या माइनस आएगा, यहां प्लस आएगा। ठीक है, इसके बाद क्या होगा बच्चों, Cl minus यहां से चला जाएगा, R plus आ जाएगा और क्या बन जाएगा, AlCl4 minus, ये बन जाएगा। ठीक है, अब यहां जो कार्बधनायन बना है, क्या बना है बच्चों, कार्बधनायन, इसका क्या हो सकता है, इसका पुनर्विन्यास हो सकता है।
इसका क्या हो सकता है? पुनर्विन्यास हो सकता है। और पुनर्विन्यास होने के पश्चात जब ये बेंजीन से अभिक्रिया करेगा तो यहां से H plus चला जाएगा और R plus यहां पर आकर के जुड़ जाएगा। ठीक है, इस तरीके से अल्काइल बेंजीन बन जाता है। ठीक है, तो ये ध्यान रखना है, ये बहुत अच्छी और इंपॉर्टेंट रिएक्शन है और एग्जाम में भी बहुत ज्यादा पूछी जाती है। सबसे पहली बात, AlCl3 क्या है? लुईस, लुईस अम्ल है और इस अभिक्रिया का ये उत्प्रेरक है। क्या है? उत्प्रेरक है। क्या है? उत्प्रेरक है। ठीक है, तो RCl के साथ रिएक्शन कराई AlCl3 R plus बनेगा और R plus के साथ क्या बनेगा? AlCl3। इसका क्या होगा? पुनर्विन्यास, R plus जाकर के बॉन्ड बना लेगा, H plus बाहर हो जाएगा और इस तरीके से अभिक्रिया संपन्न हो जाती है। ठीक है बच्चों, तो इस पर हमें, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया, बहुत सारे लुईस अम्ल हैं जो काम में लिए जा सकते हैं। जैसे मैंने AlCl3 लिया, इसकी जगह पर AlBr3, Li3, SbCl5, BF3, ठीक है, BCl3, ZnCl2, FeCl3, FeCl5, कुछ भी काम में लिया जा सकता है। सॉरी, FeCl5 तो होता नहीं है, ठीक है, FeBr3 ये काम में लिए जा सकते हैं। ठीक है, तो ये रखना ध्यान। आगे बढ़ते हैं। ये तो हुई बात फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलेशन की। इस पर हमें करने कुछ क्वेश्चंस, क्वेश्चंस करते हैं। तो क्वेश्चंस में देखो ध्यान से, इन क्वेश्चंस को बच्चों इसको भी कॉपी करना, ठीक है, मैं फ्रेम से आउट हो रहा हूं, यहां रोक करके कॉपी करना है इसको, ठीक है। और बच्चों इसके बाद अपन करेंगे क्वेश्चंस इस पर, तो बहुत सारे क्वेश्चंस की अपन करते हैं प्रैक्टिस, ठीक है। एक ये क्वेश्चन करना है, ठीक है, एक ये क्वेश्चन करना है, ये क्वेश्चन करिए, तो ये बनाएगा AlCl3, फिर से दोबारा, ठीक है, बेंजीन के साथ अभिक्रिया कराते हैं, ठीक है, दोबारा AlCl3, तो B बनाएगा ये, ठीक है। बताना है आपको क्या होगा, क्वेश्चन नंबर फाइव ये करना है, ठीक है, तो इन, इन क्वेश्चंस को बच्चों लिखो, टाइम लगेगा, रोक करके लिखो और इनको बच्चों करो अटेम्प्ट। मैं स्टार्ट करता हूं डिस्कशन, ठीक है, आप रोक करके पूरे क्वेश्चन करना। ठीक है, स्टार्ट करते हैं बच्चों। Cl यहां से हो जाएगा बाहर और यहां पर CH3 plus बन के और बेंजीन से जुड़ जाएगा और HCl बाहर हो जाएगा। ठीक है, ये बन जाएगा। सिमिलरली यहां से Br माइनस हो जाएगा बाहर और इथाइल बेंजीन यहां पर बन जाएगा। ठीक है, सिमिलरली यहां पर बनेगा कार्बोकेटायन, इसका होगा पुनर्विन्यास, ये बन जाएगा और फिर इसको हम बेंजीन से जोड़ देंगे तो ये बन जाएगा आइसोप्रोपाइल बेंजीन, आइसोप्रोपाइल बेंजीन, या इसे क्यूमीन भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है बच्चों? क्यूमीन। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर में देखो, AlCl3 के साथ Cl चला जाएगा और यहां पर बेंजीन से जुड़ जाएगा CH2Cl। ठीक है, फिर क्या है बच्चों, यहां से भी तो कार्बधनायन बन सकता है AlCl3 की उपस्थिति में और ये फिर बेंजीन से जाकर के रिएक्शन कर सकता है और ये इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है, CH2 और बेंजीन। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं हम, ये तो बड़ा आसान क्वेश्चन हो गया, तो बड़ा टॉइंग है। तो यहां से Cl प्लस चला जाएगा, Cl माइनस चला जाएगा कार्बोकेटायन, बेंजीन से हम इसको जोड़ दें और ये बन जाएगा। ठीक है, तो ये आंसर्स आ जाएंगे। क्वेश्चन इतने मुश्किल नहीं थे, आसान थे, लेकिन क्वेश्चन बच्चों हमें और भी करने हैं, प्रैक्टिस करने हैं। ठीक है, तो और क्वेश्चंस मैं दे रहा हूं। ठीक है, ये क्वेश्चन करो। तो बच्चों ये कराओ, ठीक है, ये कराओ क्वेश्चन। इसके बाद एक क्वेश्चन ये भी करो। ठीक है, बेंजीन मैंने लिया एक्सेस में या आधिक्य में और CHCl3 की रिएक्शन हमने करा दी, किसके साथ? AlCl3 के साथ। ठीक है, ये बताना है। नेक्स्ट बेंजीन की रिएक्शन, ठीक है, यहां पर हम करा देते हैं AlCl3 के साथ। ठीक है, ये भी बताना है। नाइन्थ क्वेश्चन, इसकी रिएक्शन करानी है AlCl3 के साथ, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी आपको करना है, थोड़ा जल्दी से करेंगे, ठीक है। एक क्वेश्चन ये भी लिखो, टेंथ क्वेश्चन, बेंजीन इसकी रिएक्शन AlCl3 के साथ, ठीक है, ये बताना है। 11 बेंजीन इसकी रिएक्शन हमें करानी है, ठीक है, FeCl3 के साथ, ये बताना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 12, इसकी रिएक्शन करानी है बेंजीन के साथ और ZnCl2 या SbCl5 हम लेते हैं, ठीक है। तो बच्चों पहले तो बच्चों ये क्वेश्चन करो यार, ठीक है, रुक करके करो, फिर हम डिस्कस करते हैं इसको। Okay, question number six, question number six देखो आप। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में देखो बच्चों, यहां पर पहली बात ये Cl चला जाएगा और Cl चला जाएगा तो यहां पर आ जाएगा कार्बोकेटायन, ठीक है। अब क्या करें, अब हम हाइड्राइड शिफ्टिंग कराएं और हाइड्राइड शिफ्टिंग करा के ये कार्बोकेटायन हम बना लेते हैं, ठीक है। और इस कार्बोकेटायन को अपन जोड़ देंगे किससे, बेंजीन से। किससे जोड़ देंगे, बेंजीन से, ठीक है। और ये आंसर इसका आ जाएगा, ओके, ये बन जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं बच्चों, ये एक्सेस में लिया हुआ है, तो एक्सेस में लिया हुआ है तो हम पहले तो रिएक्शन कराते हैं CHCl3 की, तो यहां से Cl निकाल दें और बेंजीन से इसको जोड़ दें, ठीक है। तो ये बन जाएगा बेंजीन के साथ CH2Cl, ये बन जाएगा, ठीक है। फिर हम एक और बार, क्योंकि बेंजीन क्या है, आधिक्य में, एक्सेस में है, तो फिर से हम इसको निकाल के बेंजीन से जोड़ दें, क्योंकि हमारे पास उत्प्रेरक AlCl3 है, उपलब्ध है, तो ये बन जाएगा, ये यौगिक बन जाएगा। और फिर से जब हम इसकी रिएक्शन को बेंजीन से कराएंगे, Cl चला जाएगा और एक एक करके कार्बन पर तीन तीन बेंजीन आ जाएंगे, तीन तीन बेंजीन आ जाएंगे और ये प्रोडक्ट हमको मिलेगा क्वेश्चन नंबर सेवन में, ठीक है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन तो it's a good question, this question is a good question, ठीक है। इस क्वेश्चन को एग्जाम में भी पूछा जा सकता है, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ठीक है। इसको थोड़ा देख लीजिए। इसके बाद देखते हैं question number eight. Question number eight में देखो, यहां से Cl निकालेंगे, कार्बोकेटायन बना लेंगे, ठीक है, और यहां से H प्लस निकालेंगे तो ये यहां जाकर के जुड़ जाएगा, ठीक है, और ये बन जाएगा, इस तरीके से बन जाएगा, ठीक है। तो ये इसका एट्थ क्वेश्चन का बच्चों आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं बच्चों नाइन्थ क्वेश्चन। नाइन्थ क्वेश्चन में देखो यहां से कार्बोकेटायन बन जाएगा, Cl माइनस चला जाएगा और फिर बेंजीन से इसको हम जोड़ देंगे तो ये आंसर इसका आ जाएगा, ठीक है। So this should be the final answer. ये मजेदार क्वेश्चन है ये, एक मिनट रुको, इसमें कुछ गड़बड़ हो गई मुझसे। इसमें हमें रिंग को बड़ा भी करना था, ठीक है, इसका पुनर्विन्यास भी कराना था, वो मैं भूल गया। तो इसको पांच से छह में परिवर्तित कर दें, ठीक है, वन को थ्री से ज्वाइन कर दें और टू पर ले आए प्लस चार्ज, ठीक है, और फिर इसको बेंजीन से जब अपन जोड़ेंगे तो H प्लस को यहां से बाहर कर देंगे इस तरह से, ठीक है, तो ये आंसर आ जाएगा। ओके, तो बड़ा मजेदार क्वेश्चन है। इसके बाद ये क्वेश्चन भी बहुत मजेदार क्वेश्चन है बच्चों, इनको करो, ठीक है, इनको जल, जल्दी से कंप्लीट करो, ठीक है, रोक के करो, कैसे भी करो आप, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं बच्चों। यहां पर क्या है कि ये जो Cl है चला जाएगा पहले, क्योंकि हमने उत्प्रेरक AlCl3 लिया हुआ है। अब क्या करें, अब ये जाने से हमें ये कार्ब धनायन बन जाएगा और फिर इसका क्या करेंगे, पुनर्विन्यास करा लेंगे, ठीक है। तो चार से पांच में इसको कर देंगे हम परिवर्तित, वन से थ्री, फोर, फाइव और टू पर आ जाएगा प्लस, ठीक है, कोई डाउट। फिर ये जो कार्ब धनायन बना है इसकी अभिक्रिया हम कराएंगे बेंजीन से और ये उत्पाद या प्रोडक्ट हम बना लेंगे, ठीक है, ये उत्पाद या प्रोडक्ट हम बना लेंगे, ठीक है। टेंथ क्वेश्चन, इलेवन क्वेश्चन में देखो FeCl3 से रिएक्शन कराएंगे, Cl को निकाल दें और ये कार्ब धनायन बना लें, ठीक है। उसके बाद जब बेंजीन से इसको हम जोड़ते हैं तो H प्लस निकाल दें और H प्लस निकाल के इसको जोड़ दें तो ये इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है, ये आंसर इसका आ जाएगा, ठीक है। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है ये भी। ओके बच्चों, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये हमें आधिक्य में लेना है, एक्सेस में, आधिक्य में, ठीक है, किसमें लेना, आधिक्य में या एक्सेस में। तो पहले क्या होगा, Cl माइनस यहां से चला जाएगा और ये कार्ब धनायन बन जाएगा, ठीक है। फिर इसकी अभिक्रिया हम करा देंगे किससे, बेंजीन से, H प्लस निकाल देंगे, ठीक है, H प्लस निकाल देंगे, इसको जोड़ देंगे तो ये बन जाएगा, ठीक है, दूसरी बात, यहां पर फिर से जो Cl इसको निकाल देंगे और हम जोड़ देंगे बेंजीन। ठीक है, तो ये आंसर इसका आ जाएगा, दैट्स ऑल. ठीक है, तो इस तरीके से समझना है हमें। ओके, तो ये बहुत बढ़िया रिएक्शन है, बहुत अच्छे क्वेश्चन इस पे बनते हैं और बहुत ज्यादा एग्जाम में पूछे भी जाते हैं, ध्यान रखना बच्चों। अब हम इसकी कुछ लिमिटेशंस हैं, ठीक है, कुछ परेशानियां हैं इसमें, किसमें, फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलेशन में, फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलीकरण में कुछ लिमिटेशंस हैं, या इस अभिक्रिया की अपनी कुछ क्या है, सीमाएं हैं, ठीक है, या लिमिटेशंस या कुछ परेशानियां हैं। वो परेशानियां क्या है वो हम देखते हैं। जैसे कि बच्चों, अगर हम कोई इलेक्ट्रॉन ग्राही समूह यहां पे लगा देते हैं, जैसे NO2, तो ये बहुत ही प्रबल इलेक्ट्रॉन ग्राही समूह है, ठीक है, प्रबल प्रबल इलेक्ट्रॉन ग्राही समूह है, ठीक है, तो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है। तो ऐसे बहुत सारे हो सकते हैं, जैसे NO2, जैसे NR3 plus, ठीक है, जैसे कि CF3, ये सब बहुत प्रबल इलेक्ट्रॉन ग्राही समूह है, ठीक है। ये जब हम रिएक्शन कराते हैं किसकी, फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलीकरण, तो ये अभिक्रिया नहीं हो पाती है, ठीक है, अभिक्रिया नहीं हो पाती है क्योंकि क्योंकि कार्बधनायन का स्थायित्व, कार्बधनायन का स्थायित्व कम हो जाता है, ठीक है, कार्बधनायन का स्थायित्व कम हो जाता है, इसलिए अभिक्रिया नहीं हो पाती है, ठीक है, एक बात। दूसरी बात, अगर हम यहां पर NH2 लेते हैं, अमीन एनिलीन लेते हैं, और इस रिएक्शन को हम कराते हैं किससे, CH3Cl और AlCl3 से, तब भी बच्चों ये अभिक्रिया नहीं हो पाती है। कुछ बच्चे बोलेंगे सर ये तो प्लस एम प्रभाव प्रदर्शित करता है, तो फिर रिएक्शन क्यों नहीं हो रही है, तब तो रिएक्शन होनी चाहिए। तो उसका कारण यह है कि अगर हमने नाइट्रोजन पर लोन पेयर लिया तो ये खुद एक क्या है, लुईस क्षार है, और रिएक्शन हमने कराई किसके साथ, AlCl3 के साथ, तो ये इलेक्ट्रॉन इसको देगा और नाइट्रोजन पर धन आवेश आ जाएगा, और अब ये बन जाएगा इलेक्ट्रॉन ग्राही समूह, और इलेक्ट्रॉन ग्राही समूह बनने की वजह से यह अभिक्रिया नहीं दे पाता है, ठीक है। तो ये दो इंपॉर्टेंट हैं, बहुत ज्यादा क्वेश्चन इस पे पूछे जाते हैं, महत्वपूर्ण है, इंपॉर्टेंट करके लिखें। जो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप प्रबल electron withdrawing group NO2, NR3 plus, CF3 reaction नहीं देंगे अगर बेंजीन से लगे हुए हैं। और अगर एनिलीन है तब भी रिएक्शन नहीं देगा, क्योंकि ये लुईस अम्ल से अभिक्रिया कर इलेक्ट्रॉन ग्राही समूह बन जाता है और इसीलिए ये भी अभिक्रिया नहीं देता है। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर कॉपी करें, ठीक है। नेक्स्ट अपन देखते हैं बच्चों, इसमें एक और बात है, वो ये है कुछ अणु हम इससे बना ही नहीं सकते हैं। जैसे बच्चों हम ये अणु बनाना चाहें तो हम इस अभिक्रिया द्वारा तो बना ही नहीं सकते, ठीक है। ये बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? ये बनाने के लिए हमें ये अल्काइल क्लोराइड लेना पड़ेगा, ये अल्काइल क्लोराइड लेना पड़ेगा और इसकी क्रियाविधि कुछ ऐसी रहेगी, क्रियाविधि कुछ ऐसी रहेगी। एक पद में Cl minus यहां से चला जाएगा और AlCl3 की उपस्थिति में ऐसा हो सकता है। ये क्या बना लेगा, AlCl4 minus, ठीक है, और क्या बना लेगा, यहां पर कार्ब धनायन आ जाएगा। अब बच्चों ये जो कार्ब धनायन है इसका होगा पुनर्विन्यास, और पुनर्विन्यास से ये कार्ब धनायन इसमें परिवर्तित हो जाएगा, ठीक है, इसमें परिवर्तित हो जाएगा। तो हम जो बनाना चाहते हैं वो तो बनेगा नहीं और ये अणु बन जाएगा। ये तो बहुत बुरी बात है, ठीक है, ये बहुत बुरी बात है, क्योंकि इसमें पुनर्विन्यास की वजह से जो हम बनाना चाह रहे थे वो बना ही नहीं, कुछ और बन गया। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ध्यान रखना है कि इसमें पुनर्विन्यास हो जाता है और पुनर्विन्यास से हम जो बनाना चाहते हैं वो बना ही नहीं पाते हैं, ठीक है। तो ये दूसरा क्या है, इसकी सीमाएं हैं और हम ये बोल सकते हैं इसकी लिमिटेशंस हैं या इसमें कुछ कमियां हैं, ठीक है, ऐसे बोल सकते हैं, या ड्रॉबैक्स हैं। इसको जरूर कॉपी करें। इसके बाद बच्चों तीसरी जो प्रॉब्लम है फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइल अल्काइलीकरण में, वो ये है कि जब हम रिएक्शन को कराते हैं तो एक से अधिक बार प्रतिस्थापन हो जाता है। जैसे हमने लिया CH3Cl और AlCl3, तो हम तो ये मान करके चल रहे हैं कि मिथाइल बेंजीन या टोलुइन बनेगा, मिथाइल बेंजीन या टोल्यूइन बनेगा। एक्चुअली होता क्या है, ये अभिकर्मक है, ठीक है, ये क्या है, आधार, ठीक है, अणु है, ये बन गया। तो जो उत्पाद है उसकी क्रियाशीलता बेंजीन से अधिक है, ठीक है। तो अगर अपन क्रियाशीलता की बात करें या रिएक्टिविटी की बात करें, ठीक है, रिएक्टिविटी की बात करें या क्रियाशीलता की बात करें, तो बेंजीन के सापेक्ष मिथाइल बेंजीन की क्रियाशीलता अधिक है, ठीक है, मिथाइल बेंजीन की क्रियाशीलता अधिक है बेंजीन के सापेक्ष। क्यों? क्योंकि ये प्लस एच लगाता है और प्लस एच की वजह से कार्बधनायन का स्थायित्व बढ़ता है, ठीक है। और इसीलिए हम ये बोल सकते हैं कि बच्चों अगर प्लस एच लगा रहा है, क्रियाशीलता अधिक है, तो जो प्रोडक्ट हमने बनाया है वो अधिक क्रियाशील है, और इसीलिए अगर अधिक क्रियाशील है तो जैसे ही बनता है, ठीक है, ये तो रिएक्शन कर नहीं पाता है, उससे भी पहले ये फास्ट रिएक्शन कर जाता है और फास्ट रिएक्शन करके ऑर्थो और पैरा उत्पाद बनाता है, ठीक है, ऑर्थो और पैरा उत्पाद बनाता है, और इसको बोलते हैं पॉली सब्स्टिट्यूशन, ठीक है, या बहुल प्रतिस्थापन, ठीक है, क्या बोलते हैं, पॉली सब्स्टिट्यूशन, पॉली सब्स्टिट्यूशन, या हम इसको क्या बोलते हैं, बहुल प्रतिस्थापन, ठीक है, बहुल प्रतिस्थापन। तो इसको बच्चों कॉपी करें, ये भी अपनी सीमा है, ठीक है, इसको जरा कॉपी कर लीजिए। ओके बच्चों, तो ये कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं जो ध्यान रखनी है, और एक इसमें अपवाद भी है, ये ध्यान रखना है। जो अपवाद है मैं बता देता हूं। तो बच्चों जो अपवाद है वो ये है कि अगर हमने यहां पर बेंजीन लिया और इसकी रिएक्शन को ऐसे कराया C H three C H two C H two C L, ठीक है, और ये एकमात्र अपवाद जो है बुक में से मिला है, और Z N C L two हमने लिया, ठीक है, तो यहां पर हमें नॉर्मल प्रोपाइल बेंजीन मिलता है। क्या मिलता है? नॉर्मल प्रोपाइल बेंजीन। और इसका, इसका, इसमें कारण यह है कि इसमें आंशिक कार्बधनायन बनता है, और आंशिक कार्बधनायन बनने की वजह से इसका पुनर्विन्यास नहीं हो पाता है, ठीक है, और इसीलिए सीधा जाकर के बेंजीन से जुड़ जाता है। और इसमें यह अपवाद है बच्चों, ध्यान रखना है, ठीक है, ये एल सी एल थ्री में या एल बी आर थ्री में ये अपवाद नहीं है, एक्सेप्शन है ये। Z N C L two लेने पर ऐसा होता है। इसका कारण शायद ये होता होगा कि Z N C L two उतना प्रबल लुईस अम्ल नहीं है, और इस वजह से इसमें कार्बधनायन का पुनर्विन्यास नहीं होता होगा। ठीक है, बस ये एक इंपॉर्टेंट बात है, ये ध्यान रखना। आप बच्चों बढ़ते हैं आगे। इसका जो भी इसमें कुछ परेशानियां हैं वो दूर होती हैं किससे? फ्रीडल क्राफ्ट, फ्रीडल क्राफ्ट असाइलीकरण से, या इसको क्या बोलते हैं हम, फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन। ठीक है, फ्रीडल क्राफ्ट असाइलीकरण या क्या बोलते हैं, फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन। ठीक है, तो यहां पर हम क्या करते हैं, यहां पर हम लेते हैं बेंजीन और इसकी अभिक्रिया को हम कराते हैं किससे, RCOCl से, किसमें, AlCl3 में। ठीक है, और जो प्रोडक्ट यहां पर बनता है उसमें हम ये बनाते हैं C double bond O R और HCl यहां से हो जाता है बाहर। ठीक है, इस तरीके से बनाते हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन है और इसके अंदर जो कुछ कमियां थी किसमें, फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलीकरण में, वो दूर हो जाती हैं। पहली बात जो आपको रखना है याद वो ये है कि RCOCl, इसमें Cl है लिविंग ग्रुप, ठीक है, और इसकी रिएक्शन जब अपन कराते हैं AlCl3 से, ये इस पर आक्रमण करेगा और Cl minus को यहां से निकाल के ले जाएगा और यहां बना लेगा R C plus double bond O और AlCl4 minus. ठीक है, ये जो प्लस चार्ज है ये लोन पेयर के साथ अनुनादी संरचना बना सकता है और इस तरीके की अनुनादी संरचना हमको मिलती है। ठीक है, इस तरह से। ठीक है, तो ये एक इंपॉर्टेंट बात है कि अनुनादी संरचना कैसे बनी, ये आपको रखना है ध्यान। ठीक है, अब इंपॉर्टेंट बात यह है कि एक बार ये अनुनादी संरचना बन गई तो ये जाकर के बेंजीन से जुड़ सकता है और बेंजीन से जब जाकर के जुड़ता है तो क्या होगा, तो यहां पर आ जाएगा plus double bond O R और H plus को यहां से हम कर देंगे बाहर और ये बन जाएगा बेंजीन से जुड़ करके C double bond O R और H plus बाहर हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से कीटोन बन जाता है। और ये कौन सी रिएक्शन है, फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन अभिक्रिया है। ठीक है, अब इसमें क्योंकि ये खुद अनुनादी है, अनुनादी संरचना है, तो इसमें पुनर्विन्यास नहीं होता है।
पुनर्विन्यास कार्बधनायन का नहीं होता है, पहली बात। दूसरी बात, ये जो समूह है माइनस एम समूह है, तो इसकी क्रियाशीलता कम है, किससे? बेंजीन से, इसलिए बहुल प्रतिस्थापन भी, मल्टीपल सब्स्टिट्यूशन भी नहीं होता है। ठीक है, तो ये दो इंपॉर्टेंट बात है। अब बच्चों इसके लिए अपन ट्रिक बना सकते हैं, जैसे कि हमने ये बनाया, ठीक है, अब इसकी रिएक्शन को कराया तो ये मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव से लेस को जोड़ देंगे और जो लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है इसको मोर से जोड़ देंगे। आप समझो बात को, इन दोनों में ये कम विद्युत ऋणात्मकता है, इसको अधिक से जोड़ना है, HCl बना के बाहर कर देना है। और इन दोनों में कार्बन अधिक विद्युत ऋणी है और इन दोनों में से एक कार्बन कम विद्युत ऋणी है, दोनों को आपस में जोड़ देना। ये ट्रिक है, इससे हम बना सकते हैं। बाकी ये जो बच्चों AlCl3 हमने लिया है, हमने पहले भी बात करी, ये उत्प्रेरक का काम करता है, ये उत्प्रेरक का काम करता है, ठीक है, कैटलिस्ट है। करिए कॉपी इसका, ओके, कॉपी कर लीजिए। ओके बच्चों, नेक्स्ट अपन देखते हैं इस पे कुछ क्वेश्चंस, ठीक है, कुछ क्वेश्चंस देखते हैं। ओके, तो बहुत इजी इजी क्वेश्चन इस पे बनते हैं कंपैरेटिवली, क्योंकि इसमें बच्चों पुनर्विन्यास तो होता ही नहीं है, ठीक है, तो डायरेक्ट क्वेश्चन इसके आंसर हम दे सकते हैं। तो इसके रिएक्शन AlCl3 के साथ, ठीक है, इसको बताना है। Question number two, benzene C H three C O B R A L B R three के साथ, ये बताना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो बच्चों, ये मॉलिक्यूल दिया जाए तो इसके लिए बताना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, ये क्वेश्चन दिया जाए PH C double bond O C L, इसकी रिएक्शन FeCl3 के साथ। बच्चों करो, मैं अपना फोन उठा लेता हूं, करो इनको। ओके बच्चों, तो यहां पर अगर अपन देखें फर्स्ट क्वेश्चन में, तो यहां से अपन Cl निकाल लेंगे और C डबल बॉन्ड O को बेंजीन से जोड़ देंगे, ये आंसर आ जाएगा। और क्या बन जाएगा बच्चों, HCl बन जाएगा, ठीक है। तो यहां से बाहर कर देंगे H प्लस को और Cl को जोड़ देंगे, ठीक है, ये बनाना है। सेम यहां से H प्लस को बाहर कर देंगे, Br माइनस को बाहर कर देंगे और ये बना लेंगे।
यहां पर आ जाएगा सी एच थ्री और एच बी आर, ये आ जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं बच्चों A L C L three, तो यहां से सी एल को भगा देंगे और बेंजीन के साथ इसको जोड़ देंगे। ठीक है, और एच सी एल बाहर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं बच्चों, यहां से H plus को भगा देंगे और इसको जोड़ देंगे तो ये आंसर इसका आ जाएगा। बहुत आसान आसान क्वेश्चन होते हैं, मैंने बोला आपसे बहुत इजी होते हैं, बिल्कुल भी डिफिकल्ट नहीं होते हैं। क्रियाविधि से भी आप लिख सकते हो और डायरेक्ट भी लिख सकते हो। ठीक है, ऐसे ही क्वेश्चंस जो बनते हैं वो एस्टर पर भी बनते हैं, पहले आप इनको कॉपी कर लीजिए। ओके, तो बच्चों, तो आप इसमें एक चीज और है, एस्टर वाले मॉलिक्यूल भी ये रिएक्शन कर सकते हैं। जैसे कि हमने लिया और रिएक्शन हमने कराई किससे, A L C L three से। तो हमने रिएक्शन कराई, क्या होगा, C H three C double bond O O R. तो हमने रिएक्शन कराई किससे, A L C L three से। ठीक है, तो क्या होगा, ये इसको इलेक्ट्रॉन देगा, डोनेट करेगा, और डोनेट करेगा तो ऊपर आ जाएगा प्लस चार्ज। ठीक है, और ये बन जाएगा लीविंग ग्रुप। ये क्या बन जाएगा बच्चों, लीविंग ग्रुप बन जाएगा। ठीक है, इसके बाद क्या होगा, ये इलेक्ट्रॉन लेके चला जाएगा तो यहां पर आ जाएगा C H three C double bond O plus, और क्या आ जाएगा, R O A L C L three minus. ठीक है, अब ये बन गया हमारा इलेक्ट्रोफाइल, और टू स्टेप मैकेनिज्म से, टू स्टेप मैकेनिज्म से हम इसको जोड़ सकते हैं बेंजीन से। तो यहां से बच्चों जब ये टू स्टेप मैकेनिज्म से बेंजीन से जुड़ता है तो यहां से निकलता है H plus, और वो जो H plus है वो O minus से हम जोड़ देंगे। जो H plus आया वो O minus से जुड़ जाएगा, यहां पर बन जाएगा ROH और बन जाएगा बच्चों AlCl3। ठीक है, तो इस तरीके से हमें रिएक्शन करानी है। एक बात, ये तो पूरा मैकेनिज्म है, क्या हमारे पास एग्जाम में इतना टाइम होगा कि हमें पूरा लिख पाए? नहीं होगा। तो क्या करेंगे, तो हम एक ट्रिक लगा सकते हैं। ट्रिक ये कहती है कि C double bond O O R जो ग्रुप है इसमें मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव ऑक्सीजन से लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव हाइड्रोजन जोड़ दीजिए और कार्बन कार्बन के बीच में बॉन्ड बना लीजिए। ठीक है, फिर से मैं रिपीट कर रहा हूं, हालांकि आपके पास तो पूरी टेक्नोलॉजी है, आप तो टीचर का मुंह खोल लेते हो ऐसे पॉज करते वक्त, और आप पूरा वीडियो देखते भी हो, ठीक है, बार बार भी देख सकते हो, लेकिन फिर भी मैं रिपीट कर रहा हूं कि मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव या मोर विद्युत ऋणात्मकता वाला ऑक्सीजन को कम विद्युत ऋणात्मकता वाले हाइड्रोजन से जोड़ करके और आरओएच बना लीजिए और कार्बन को कार्बन के साथ बंध बना लीजिए, ठीक है। तो ये भी एक प्रकार से फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइल असाइलीकरण अभिक्रिया है। और इस पर बच्चों हम क्वेश्चंस, क्योंकि सर आ गए हैं पीएस सर, तो मुझे उनसे करनी है बातचीत, ठीक है, तो हम इस पे क्वेश्चन करेंगे बच्चों नेक्स्ट क्लास में। Bye bye.